नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गन्ने के लिए सबसे दमदार कीटनाशक के बारे में। और किसान भाई, ये दमदार कीटनाशक के साथ साथ एक बहुत ही शानदार ग्रोथ प्रमोटर भी है, यानी कि आपके गन्ने की फसल की ग्रोथ भी बढ़ाएगा, गन्ने को रोगों से भी बचाएगा, दोनों तरह से ये कार्य करेगा। यानी कि गन्ने की फसल के लिए मैं ऐसा मानूंगा कि ये बहुत ही शानदार इसका रिजल्ट निकल करके आता है। किसान भाइयों, यदि मैं बात करूं इसके उपयोग की, तो इसका उपयोग आप गन्ने की पेड़ी फसल में भी कर सकते हैं और गन्ने की आप पौधे फसल के अंदर भी इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके जो रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे, लगभग ये पाँच से लेकर छः महीने तक गन्ने की फसल पर बहुत ही शानदार परिणाम निकाल करके देता है। यदि किसान भाइयों इसका उपयोग एक बार आप अपने गन्ने की फसल के अंदर कर लेते हैं तो इसके जो परिणाम हैं वह लगातार आपको धीरे धीरे मिलते रहेंगे। और आपके गन्ने की फसल के अंदर यदि नमी बनी रहती है तो पाँच से लेकर छः महीने तक आपके गन्ने की फसल को ये सभी रोगों से बचा करके चलेगा। किन किन रोगों से बचाएगा उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। ग्रोथ प्रमोटर किस तरीके का है, इसके अंदर किस तरीके से गन्ने की फसल के अंदर काम करेगा, पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सूर्य और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा चैनल Agriculture Guruji. किसानों, यदि अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिलती रहें। शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक, गन्ने की फसल के लिए दमदार धांसू कीटनाशक और एक ग्रोथ प्रमोटर, दोनों ही टेक्निकल इसके अंदर बहुत ही शानदार फॉर्म में दिए हुए हैं। यदि गन्ने की फसल में इसका उपयोग कर लिया जाए तो बहुत ही शानदार परिणाम किसान भाइयों देखने को आपको मिल जाएंगे। किसान भाइयों, इससे पहले मैं आपके लिए कीटनाशक के बारे में कम से कम सात से आठ वीडियो बना चुका हूं। यदि आप में से किसी भी किसान भाई ने उनमें से किसी कीटनाशक का उपयोग किया है तो आप इसका उपयोग बिल्कुल भी नहीं करेंगे। कैसे कैसे मैं आपको बता देता हूं। यदि आपने अपने गन्ने की फसल के अंदर Vertako का उपयोग कर लिया है, Farterra का उपयोग कर लिया है, Coragen का उपयोग किया है या फिर किसी और अन्य कीटनाशक का उपयोग अपने गन्ने की फसल के अंदर किसान भाइयों आपने किया है तो आप फिर इसका उपयोग गलती से भी नहीं करेंगे, क्योंकि सिर्फ आप एक कीटनाशक का उपयोग करें, ज़्यादा खर्चा आप यदि आप करेंगे तो आपको आपके गन्ने की फसल के अंदर से कुछ भी बच करके नहीं निकलेगा। जिन किसान भाइयों ने अभी तक किसी भी कीटनाशक का उपयोग नहीं किया है वह पहली बार कीटनाशक का उपयोग करने वाले हैं, चाहे वो आपका पौधा गन्ना हो और किसान भाइयों चाहे वो आपका पेड़ी गन्ना हो, आप इसका उपयोग कर सकते हैं। लेकिन आपकी जो गन्ने की फसल है कम से कम किसान भाइयों पैंतालीस से लेकर पचास दिन के आसपास की होनी चाहिए, उसके बाद ही आपको इसका स्प्रे करना है। एक बात का किसान भाइयों आपको और ध्यान देना है कि आपके खेत की सिंचाई करने के बाद इसका स्प्रे आप करेंगे, सिंचाई से पहले इसका स्प्रे नहीं करेंगे, नहीं तो आपको जो रिजल्ट है वह ज़्यादा अच्छे परिणाम आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो पहले आपको अपने खेत की सिंचाई करनी है और उसके बाद किसान भाइयों इस इंसेक्टिसाइड का, इस ग्रोथ प्रमोटर का एक स्प्रे अपने गन्ने की फसल के ऊपर आपको कर देना है। और अगली सिंचाई किसान भाइयों कम से कम आपको 10 से लेकर 12 दिन के बाद दोबारा से कर देनी है। यदि आप आपने जो है स्प्रे करने के अगला जो आपने पानी लगाएंगे उसे 10 से 12 दिन के अंदर आप दे देते हैं तो बहुत ही शानदार परिणाम किसान भाइयों आपको देखने को अपनी गन्ने की फसल के अंदर मिल जाएंगे। इसके अंदर जो एक टेक्निकल दिया हुआ है उसका कार्य क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ाना है। जैसे ही गन्ने की फसल के अंदर क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ेगी, आपके गन्ने की जो ग्रोथ है किसान भाइयों वह बहुत ही शानदार होकर के चलेगी और आपके गन्ना मोटा और लंबा बहुत ही शानदार तरीके से होना शुरू हो जाएगा। अब मैं बात कर लेता हूँ इसकी डोज की, कितनी डोज आपको गन्ने की फसल के अंदर लेनी है। तो किसान भाई गन्ने की फसल के अंदर आपको कम से कम 700 से लेकर 800 एमएल प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इस टेक्निकल को लेना है और उसके बाद लगभग साढ़े तीन सौ लीटर पानी के अंदर इसे मिक्स कर लीजिए और उसके बाद आप अपने खेत के अंदर इसका स्प्रे कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे परिणाम आपको देखने को मिल जाएंगे। आप एक तरीके से इसे ऐसा मान सकते हैं कि जिस तरीके से किसान भाई अपने गन्ने की फसल के अंदर Coragen का उपयोग करते हैं, फेम का उपयोग करते हैं, उसी तरीके से आप इसका उपयोग भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने पहले से किसी कीटनाशक का उपयोग किया है तो आप इसका उपयोग बिल्कुल भी नहीं करेंगे। किसान भाई इस टेक्निकल के अंदर नेवलूरन पाँच दशमलव दो पच दो पाँच percent plus emamectin benzoate zero दशमलव नौ परसेंट एस सी फॉर्म में दिया गया है और यह ग्रुप 28 का कीटनाशक किसान भाइयों है। ये अमेरिकन सुंडी को खत्म कर सकता है, काली और हरी इल्ली को खत्म कर सकता है, तना छेदक, पुड़ की इल्ली, तंबाकू इल्ली एवं तस्करी इल्ली, इन सभी को ये बहुत ही आसानी के साथ खत्म कर सकता है। और किसान भाइयों अपने गन्ने की फसल के अंदर जितने भी रोग लगते हैं, लगभग मैं मानकर चलूंगा 70 से लेकर 80% रोगों को किसान भाइयों ये आसानी के साथ, साथ खत्म कर देगा और 5 से 6 महीने का आपको रिजल्ट ये देख निकाल करके दे देगा। इसका जब आप उपयोग करेंगे, जब आप इसका स्प्रे करेंगे तो किसान भाइयों लगभग शाम को आपको 3 से 4 बजे के बाद ही आपको इसका स्प्रे करना है, तब आप इसके ज़्यादा अच्छे परिणाम किसान भाई निकाल करके ले पाएंगे। इस टेक्निकल का नाम या इस जो दवाई का मैं आपको बता रहा हूं इसका नाम है बैराजाइड और किसान भाई ये अदामा कंपनी ने निकाली और बहुत ही शानदार परिणाम इसके देखने को मिल रहे हैं। तो आप किसान भाइयों अदामा कंपनी के बैराजाइड को उपयोग कर सकते हैं। डोज मैंने आपको बता दी है, कीमत की यदि मैं बात करूं किसान भाइयों तो एक लीटर बैराजाइड की जो कीमत है लगभग 1700 से लेकर अठारह सौ रुपये प्रति लीटर के हिसाब से आपको ये मार्केट में मिल जाएगा। यदि मैं एक एकड़ की खर्चे की बात करूं तो लगभग आपको खर्चा 1400 से लेकर 1500 रुपये प्रति एकड़ का खर्चा इसका आपको गन्ने की फसल में आ जाएगा। लेकिन ये कम से कम 5 से लेकर 6 महीने तक आपकी गन्ने की फसल को ग्रोथ भी देगा और रोगों से भी बचाएगा। तो इसलिए किसान भाइयों आप इसका उपयोग एक अपने खेत के अंदर करके देख सकते हैं। यदि आपको परिणाम अच्छे मिले, रिजल्ट अच्छे मिले तो आप अपने ज़्यादा एरिया में भी इस, इस कीटनाशक को लगा सकते हैं। उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। अगली वीडियो किसान भाइयों आप किस टॉपिक पर चाहते हैं उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।